नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel education में। आज हम लोग Cg vyapam में पूछे गए hindi vyakaran की जो लिंग से संबंधित प्रश्न है उसमें से टॉप 25 प्रश्न का हल देखेंगे। साथ ही यह ऐसा सीरीज है जिसमें आपको क्वेश्चन के जरिए से लिंग का पूरा कॉन्सेप्ट ही समझ आ जाएगा। तो लिंग को पूरी तरह से समझने के लिए हमारे इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियो आपको मिल जाए। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, शब्द की जाति को कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए है वचन, ऑप्शन नंबर बी है लिंग, ऑप्शन नंबर सी है संज्ञा और ऑप्शन नंबर डी है सर्वनाम। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि शब्द की जाति को क्या कहते हैं। तो किसी भी शब्द की जाति को क्या कहेंगे, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी लिंग। और संज्ञा किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु या विशेष स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। और सर्वनाम किसे कहते हैं? जो संज्ञा के बदले आता है, जैसे यह, वह, तो ये सब क्या है? सर्वनाम है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? Option number B. तो आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, hindi vyakaran के अनुसार लिंग कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन नंबर ए है दो, ऑप्शन नंबर बी है तीन, ऑप्शन नंबर सी है पाँच और ऑप्शन नंबर डी है चार। तो hindi vyakaran के अनुसार लिंग कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, दो प्रकार के। कौन कौन से? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, दो। अब चलिए देखते हैं आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन। तो आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है सेना, ऑप्शन नंबर बी है जवान, ऑप्शन नंबर सी है लड़का और ऑप्शन नंबर डी है बचपन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसमें स्त्रीलिंग कौन सा है? इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए सेना। और जो जवान, लड़का और बचपन, ये सब चीज़ क्या है? पुल्लिंग संज्ञा है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? Option number A. अब चलिए देखते हैं आज का हमारा चौथा क्वेश्चन। तो आज का हमारा चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है भीड़, ऑप्शन नंबर बी है कमेटी, ऑप्शन नंबर सी है कक्षा और ऑप्शन नंबर डी है छात्र। तो इसमें से पुल्लिंग कौन सा है दोस्तों? इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी छात्र। और जो भीड़, कमेटी और जो कक्षा है ये सब क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग। मतलब कोई भी जो समूहवाचक संज्ञा रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्त्रीलिंग में मानते हैं। तो इसमें इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी छात्र, जो कि पुल्लिंग है। अब चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन।
तो आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है जनवरी, ऑप्शन नंबर बी है फरवरी, ऑप्शन नंबर सी है मई और ऑप्शन नंबर डी है जुलाई। तो इस क्वेश्चन में पुल्लिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी फरवरी। और जो जनवरी, मई और जुलाई है ये सब क्या है? स्त्रीलिंग है। ये सभी अपवाद है क्योंकि जो महीने के नाम होते हैं वो सब क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। तो जनवरी, मई और जो जुलाई है ये बस क्या है? स्त्रीलिंग है। बाकी सभी फरवरी और बाकी सभी महीना क्या है? पुल्लिंग है। तो इन सबको याद करिए दोस्तों। तो ये रहा स्क्रीन में आज का छठवां क्वेश्चन, निम्न में से पुल्लिंग वर्ण को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है ई, ऑप्शन नंबर बी है ई, ऑप्शन नंबर सी है ऋषि और ऑप्शन नंबर डी है आह। आ, आहा नहीं आ, ठीक है। तो इसमें पुल्लिंग वर्ण कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी आ। जो बड़ी ई और छोटी ई और ऋषि है ये सब क्या है? स्त्रीलिंग है। दोस्तों आपको बता दें आपकी जानकारी के लिए कि जितने भी वर्णमाला के जो वर्ण हैं वो सभी क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं, मात्र छोटी ई, बड़ी ई और ऋषि को छोड़ के ये तीनों क्या है? अपवाद हैं। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा सातवां प्रश्न है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। अब इसमें भी स्त्रीलिंग पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है हाथ, ऑप्शन नंबर बी है पैर, ऑप्शन नंबर सी है गला और ऑप्शन नंबर डी है नाक। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि शरीर के जितने भी अंग होते हैं वो अधिकांश पुल्लिंग होते हैं, लेकिन इसमें जो नाक दिया है, चौथा ऑप्शन नाक, ये क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग संज्ञा हो जाएगा। इसके साथ ही जो दांत होता है और, और हमारा क्या हो गया, उंगलियां हो गया, ये सब चीज़ें क्या है? स्त्रीलिंग संज्ञा के अंतर्गत आता है। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा आठवां क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है अंगूठा, ऑप्शन नंबर बी है सिर, ऑप्शन नंबर सी है आंख और ऑप्शन नंबर डी है कान। तो अभी अभी मैंने बताया दोस्तों कि शरीर के जितने भी अंग है वो क्या होते हैं? अक्सर पुल्लिंग होते हैं, लेकिन आँख है, नाक हो गया और आपका क्या हो गया, अंगूठा हो गया और दांत हो गया, ये सब चीज़ें क्या है? स्त्रीलिंग है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर सी आँख, जो कि स्त्रीलिंग संज्ञा है। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा नवा क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें भी बोला है कि स्त्रीलिंग संज्ञा कौन सा है, तो अभी तो मैं बताया हूँ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या दिया है? मुंह, ऑप्शन नंबर बी दिया है सिर, ऑप्शन नंबर सी दिया है दांत और ऑप्शन नंबर डी दिया है जीभ। तो इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? इसका आंसर क्या आ जाएगा? इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी जीभ। सॉरी दोस्तों, पिछले वीडियो में मैं दांत को स्त्रीलिंग बोल दिया था, लेकिन दांत भी क्या होता है? पुल्लिंग होता है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी जीभ। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन।
तो आज का हमारा दसवां क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें भी वही पूछा है, शरीर का अंग ही है। तो ऑप्शन नंबर ए है उंगलियां, ऑप्शन नंबर बी है हाथ, ऑप्शन नंबर सी है अंगूठा और ऑप्शन नंबर डी है दांत। तो इस क्वेश्चन में कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए उंगलियां। स्त्रीलिंग संज्ञा कौन सा है? उंगलियां। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है हलवा, ऑप्शन नंबर बी है अना अचार, ऑप्शन नंबर सी है रायता और ऑप्शन नंबर डी है रोटी। अक्सर क्या होता है दोस्तों कि जो भी ये खाने पीने की जो सामान होती है ना, वो किसके अंतर्गत आता है? पुल्लिंग संज्ञा के अंतर्गत। लेकिन इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा पूछा है तो स्त्रीलिंग संज्ञा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी रोटी। आज का हमारा बारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है गेहूं, ऑप्शन नंबर बी है ज्वार, ऑप्शन नंबर सी है बाजरा और ऑप्शन नंबर डी है जौ। तो इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? इसमें आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी ज्वार। पर ध्यान रखिएगा, जो भी अनाज होते हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? पुल्लिंग के अंतर्गत। लेकिन अपवाद में कौन कौन सा है? ज्वार हो गया, मूंग हो गया, अरहर हो गया, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? स्त्रीलिंग संज्ञा के अंतर्गत। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी ज्वार। तो आज का हमारा तेरहवां क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। अब इसमें भी क्या पूछा है? स्त्रीलिंग संज्ञा। ऑप्शन नंबर ए है पानी, ऑप्शन नंबर बी है दूध, ऑप्शन नंबर सी है शक्कर और ऑप्शन नंबर डी है चाय। अभी इन सभी चीज़ों से मिलकर तो चाय बनता है दोस्तों, लेकिन जो पेय पदार्थ होते हैं, द्रव्य पदार्थ, वो सभी किस में आते हैं? पुल्लिंग के अंतर्गत। लेकिन जो चाय है, कॉफ़ी है, ये सब चीज़ें क्या है? अपवाद है, ये जो है स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है। तो ये कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी चाय। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें भी पूछा है स्त्रीलिंग संज्ञा क्या है। दोस्तों आपको बता दें आपकी जानकारी के लिए कि ये जो टेस्ट सीरीज है वो लिंग से संबंधित ही है, इस कारण से इसमें आपको दो ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, एक तो स्त्रीलिंग का, एक तो पुल्लिंग का। तो चलिए बताइए दोस्तों, इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है पानी, ऑप्शन नंबर बी है कॉफ़ी, ऑप्शन नंबर सी है शक्कर और ऑप्शन नंबर डी है दही। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी कॉफ़ी, अभी ही बताया था। निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें आप पुल्लिंग को पहचानना है, उसमें स्त्रीलिंग को पहचाने थे, इसमें पुल्लिंग पहचानना है। ऑप्शन नंबर ए है जीभ, ऑप्शन नंबर बी है नाक, ऑप्शन नंबर सी है आंख और ऑप्शन नंबर डी है गला। तो इसमें पुल्लिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी गला। जो जीभ, नाक और आंख है ये किसमें आता है? स्त्रीलिंग के अंतर्गत। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी।
निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें भी पुल्लिंग संज्ञा पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है कुर्सी, ऑप्शन नंबर बी है गर्दन, ऑप्शन नंबर सी है सुई और ऑप्शन नंबर डी है बालक। तो जो कुर्सी, गर्दन और सुई है दोस्तों, ये सब स्त्रीलिंग है, तो इसका आंसर भी क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बालक। दोस्तों इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा ताकि आपके दोस्तों को भी इसका फायदा मिल सके। तो सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है कोयल, ऑप्शन नंबर बी है पक्षी, ऑप्शन नंबर सी है तितली और ऑप्शन नंबर डी है मैना। तो इसमें पुल्लिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? जो कोयल, तितली और मैना है ये तो सब स्त्रीलिंग है, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। जो पक्षी है और पंछी है ये सब चीज़ें क्या होती है? पुल्लिंग संज्ञा होती है। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है जूती, ऑप्शन नंबर बी है रस्सी, ऑप्शन नंबर सी है मोतिया और ऑप्शन नंबर डी है लुटिया। तो इसमें पुल्लिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी मोतिया। जो भी आभूषण वगैरह होता है ये सब चीज़ किस में आता है? पुल्लिंग संज्ञा के अंतर्गत आता है। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। निम्न में से पुल्लिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें भी पुल्लिंग संज्ञा पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है घबराहट, ऑप्शन नंबर बी है कड़वाहट, ऑप्शन नंबर सी है सजावट और ऑप्शन नंबर डी है दुख। तो इसमें पुल्लिंग संज्ञा कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी दुख। अब इसमें जानने लायक बात यह है कि लास्ट में जैसे घबराहट मतलब लास्ट में आहट आ रहा है, कड़वाहट लास्ट में आहट आ रहा है और सजावट लास्ट में आवट आ रहा है, ये सब चीज़ें किस में आती है? स्त्रीलिंग संज्ञा के उदाहरण है। तो जितने भी उससे शब्द बनेंगे वो सब किस में आएंगे? स्त्रीलिंग। दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा, ये सभी क्वेश्चन आपको Vyapam में देखने के लिए जरूर मिल सकते हैं। निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें भी पूछा है स्त्रीलिंग संज्ञा। ऑप्शन नंबर ए है बुध, ऑप्शन नंबर बी है शुक्र, ऑप्शन नंबर सी है पृथ्वी और ऑप्शन नंबर डी है बृहस्पति। ये सभी क्या है? ग्रह है, ग्रहों के नाम है। तो इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी, जो पृथ्वी है वो स्त्रीलिंग है, बाकी सभी जो ग्रह है उसके नाम किस में आएंगे? पुल्लिंग के अंतर्गत आते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है मूंग, ऑप्शन नंबर बी है गेहूं, ऑप्शन नंबर सी है बाजरा और ऑप्शन नंबर डी है चना। जो गेहूं, बाजरा और चना है ये सभी तो पुल्लिंग है, मैंने बताया था। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए मूंग, जो कि स्त्रीलिंग संज्ञा है। अब चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है चित्रा, ऑप्शन नंबर बी है छाता, ऑप्शन नंबर सी है गुस्सा, ऑप्शन नंबर सी है चश्मा। जो छाता, गुस्सा और चश्मा है दोस्तों ये सभी पुल्लिंग है।
आकारांत पुल्लिंग। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, जो चित्रा है वो क्या है? स्त्रीलिंग है। चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा पूछा है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए है मार्च, ऑप्शन नंबर बी है जुलाई, ऑप्शन नंबर सी है चैत और ऑप्शन नंबर डी है बैसाख। तो इसमें हमें क्या पूछा है? स्त्रीलिंग पूछा है। जो महीने का नाम है उसमें हमने देखा था कि जनवरी, मई और जो जुलाई है ये सभी किस में आता है? स्त्रीलिंग। बाकी सभी जो महीने के नाम है वो सब क्या हो जाएंगे? पुल्लिंग। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, जुलाई। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। इसमें स्त्रीलिंग संज्ञा पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है खानदान, ऑप्शन नंबर बी है दवा खाना, ऑप्शन नंबर सी है जेल खाना और ऑप्शन नंबर डी है लिखावट। तो दोस्तों अभी अभी बताया था जो आवट करके जो भी शब्द बनता है, जैसे इसमें लास्ट देखिए लिखावट बना है तो ये क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग। और जो लास्ट में दान है, खाना है, जैसे <clears throat> खानदान, दवा खाना, जेल खाना, ये सभी किस में आ जाएगा? पुल्लिंग के अंतर्गत। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग संज्ञा को पहचानिए। ऑप्शन नंबर ए है चिड़िया, ऑप्शन नंबर बी है पक्षी, ऑप्शन नंबर सी है तोता और ऑप्शन नंबर डी है कौवा। इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, चिड़िया। जो पक्षी, तोता और कौवा है ये सभी क्या होता है? पुल्लिंग। जो चिड़िया है वो क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग। दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा लगा होगा। सभी क्वेश्चन करके जाइएगा ताकि कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टेस्ट सीरीज। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और आप अगर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और जो भी टॉपिक आपको समझ नहीं आता तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि हम आपको उसको समझाने की कोशिश।